दोस्तो अगर 20MI खेलते समय आपके फोन का बैटरी काफी तेजी से उतर जाता है काफी तेजी से खतम हो जाता है या फिर कोई भी ओनलाइन गेम खेलते समय आपके फोन का बैटरी काफी तेजी से खतम होता है तो ऐसे में दोस्तो आपको अलग से कोई भी एप डाउनलोड नह करेंगे फिर भी आपके फोन का जो बैटरी है औंडर पीचर है उससे आपको अंको ओन करना है तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पसंद आएगा टो लाइब को शेर कर देना कि यह अ कि अ बता देता हूं जिसे अगर आप अपने फोन के अंदर ओन कर देते हैं इनेबल कर देते हैं फिर जब भी दोस्तों बीजियमाई खेलेंगे या फिर कोई भी ऑनलाइन गेम खेलेंगे तो आपके फोन का जो बैटरी है वो जल्दी खतम होने का नाम नहीं लेगा बहुत ही बैटरी करके एक सेटिंग देखने को मिलेगा ठीक है कई की फोन में बैटरी एंड परफॉमेंस होता है या फिर कई की फोन में बैटरी एंड आप्टमाइजिशन होता है ठीक है तो कुल मिलाके इसी सेटिंग को आपको ओपेइन करने के बाद आपको सेटिंग के उपर क्ल हो रहा है उससे आपको यहाँ पर select कर लेना है जैसे कि हम battleground mobile india खेलते हैं तो हमने इसे यहाँ पर select कर लिया है इसे select करने के बाद दोस्तों यह no restriction पर set होता है आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इसे दोस्तो आपको बैटरी सेवर पर सेट करना है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है जैसे आप इसे बैटरी सेवर पर सेट कर देते हैं 50% तो आपके फुन का जो बैटरी है वो ऐसे ही बचना शुरू हो जाता है यानि कि दोस्तो अगर आप इसे इस पर करके आप खेलते हैं, तो गेम में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, कोई भी परिशानी नहीं होगा, नॉर्मली गेम चलेगा, लेकिन दोस्तो जो बैटरी है, वो कई गुना ज्यादा सेव होगा, समझे रो, यह सबसे पहला सेटिंग यहाँ पर करना है, उसके बाद आपको यहाँ से ब बैटरी है, वो कहाँ पर खर्च हो रहा है, तो जैसे कि एक्जामपल के लिए, दोस्तो मेरे फोन में आप देख सकते हैं, सबसे ज्यादा जो हमारे फोन का जो बैटरी है, वो यूज हो रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं 54%, यानि कि लगबग आधा हमारे फोन का जो बैटर करना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर देखना है display वाला setting कहाँ पर है तो यहाँ पर दोस्त आप देख सकते हैं यह रहा display का setting तो इससे आपको open करेना है हर एक phone में दोस्तो अलग-अलग बोल सकते हो थोड़ा setting होता है तो आपको छेए कर लेना है कहां कहां पर आपके फोन में दिया हुआ है तो आपको यहां पर आ जाना है यहां पर आने के बाद सबसे पहले आपको नीशा आना है यहां पर आपको यह दिखना है कि जो refresh rate है यह किस पर set है यहां पर दोस्तों आप देख सकते है मेरे फोन में ये 120Hz पर सेट है 120Hz पर सेट है इसका मतलब यह है कि भाई काफी तेजी से यमारे फोन का जो बैटरी है वो खतम होगा अब दुस्तों आपको करना क्या है यहां पर यह जो है 120Hz पर सेट है तो इसे आपको 60Hz पर सेट कर देना है या फिर अगर आपके फोन में 90Hz आता है तो उसमें आपको इसे सेट कर देना है लेकिन 120Hz पर सेट करके नहीं रखना है नहीं तो दुस्तों आपके फोन का यह जो बैटरी है वो भाई पता ही नहीं चलेगा आपके फोन के डिस्पले में यह आधा से जादा खर्च हो जाएगा समझो तो जैसा कि मैंने आपको दिखा है 54% जो है हमारे फोन का जो बैटरी है और डिस्पले के अंदर खर्च हो रहा है तो ऐसे में अगर आप यह सेटिंग कर लेते हैं तो काफी हद तक दोस्तो आपके फोन का जो बैटरी है वो सेव होगा तो इसे यहाँ पर 6D पर सेट कर देना है उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है ठीक है सबसे पहला सेटिंग डिस्पले के अंदर आपको यह करना है उसके बाद यहां से उपर आएंगे तो यहां पर दूस्तों आपको दो मोड दिया हुआ है एक है दूस्तों Light Mode, दूसरा है Dark Mode तो इसे हमेश्बा दूस्तों आपको क्या करके रखना है Dark Mode पर set करके रखना है अब दोस्तों गेम खेलते हैं तो ऐसे में आपके कोई भी काम नहीं आएगा लेकिन दोस्तों जब आप नॉर्मली फोन को यूज करेंगे तो ऐसे में दोस्तों यह जो Dark Mode है यह आपके फोन के जो बैटरी है उसे यह काफी जड़ा सेव करेगा वजल से ही फिर आसानी से आप गेम खेल सकते हो तो आपको इसे dark mode पर set करके रखना है यह याद रखना अभी मैं फिलाल video बना रहा हूँ तो इसे मैं light mode पर set कर देता हूँ क्योंकि video में फिर थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा तो इसे आपको हमेशा जो हेDarkt mode पर set करके रखना है तो यहां पर दोस्थो हमारा यह दूसरा setting हो गया초, डिस्प्ले के अंदर total अभी तक मैंने आपको 3 setting बताया है, 1 बैटरी के अंदर और 2 setting जो है, डिस्प्ले के अंदर बताया है अब जो fourth number का setting है ये दोस्तों बहुत ज़्यादा important है जैसे जैसे मैं setting बता रहा हूँ न वैसे वैसे ही आपको अपने phone के अंदर करना है कई लोग भाई वीडियो को skip करके चले जाएंगे वो लेंगे भाई ये सब setting तो पुरानी है लेकिन भाई बताओ पुरानी चीजे ही दोस्तों हमारे phone के बैटरी को काफी लंबे समय तक चलाती है इस बात का याद रखना अगर मैं आपको कोई नई application डाउनलोड करके बता दो भाई ये डाउनलोड करके ये कर लो बैटी लंबे समय तक चलेगा तो उसका कोई भी फायदा नहीं होता दोस्तों जो setting में बताता हूं वो ज्यादा काम आती है ठीक है तो आपको setting सई से करना है अब दोस्तों जो fourth number का setting है उसके लिए आपको आ जाना है additional setting के अंदर यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा developer option आप यहाँ पर देख सकते हैं कई कई फोन में ये जो है बंद मिलेगा तो आपको क्या करना है about phone के अंदर जाना है वहाँ पर दोस्तों build number पर 7 बार click करेंगे न तो ये जो है setting on हो जाता है developer option उसके बाद दोस्तों आपको इसे open कर देना है इसे open करेंगे तो इस प्रकास से आपके सामनी ये setting खुल कर आ जाता है यहाँ पर दोस्तों हमारे phone के पूरे जो developer वाले setting होते हैं उस सब देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर दोस्तों battery saver के लिए एक बहुत ही खतरनाक setting है जिसे आपको on करना है वो setting कौन सा है मै आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ थोड़ा सा आपको यहाँ से scroll down करके नीचे की तरब चले आना है जैसा कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर बहुत सारे setting है तो आपको धिहान से उस setting को search करना है जैसे दोस्तों आप यहाँ से नीचे आते हैं तो जो battery drain है उसे reduce कर देगा कम कर देगा और जो network की performance है उसे बढ़ा देगा तो आपको simply करना का है आख बन करके भाई इस setting को on कर देना है समझे रहो इससे आपके phone का जो battery है ओ कम drain होगा और आपके phone का जो network है ओ काफी जड़ा fast हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर आपको इस setting को on कर देना है उसके बाद दोस्तों 5th number का setting करने के लिए आपको यहाँ से नीचे के तरफ चले आना है जैसे आप यहाँ से नीचे आते हैं तो मैं आपको एक setting दिखा देता हूँ वो setting है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते है background process limit इसके बारे में दोस्तों मैंने आपसे पहल directly आपको नहीं लेना है आपको simply करना के यह setting दोस्तों करता के है जब हम game खेलते हैं तो हमारे फोन में background में जितने application अलग से होते हैं जितने अलग से game होते हैं उनको भी background में यह run कराता है जिससे battery इतना ज्यादा खर्च होता है कि हमें पता ही नहीं चलता यानि कि हम game खेल उसमें तो battery खर्च हो रहा है लेकिन हमारे फोन में जो अलग से application रन कर रहे है background में उसमें भी 200 battery खर्च हो रहा है समझ रहो तो उससे अच्छा है आपको यहाँ पर इस setting को बन कर देना है जिससे होगा यह कि जब आप game खेलेंगे तो पूरा का पूरा जो battery है वो आपका game के अंदर ही जाएगा अलग से किसी application या फिर किसी भी जगे पर नहीं खर्च होगा समझ रहो तो आपको इसे no background process पर set कर देना है like आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे दुस्तों आप यह पाच्वी setting कर लेते हैं उसके बाद सभी setting यहाँ पर complete हो जाता है अब आप बिंदास ह हो गया या फिर कोई भी online game हो गया उसी खेल सकते हैं और जो battery backup है और पहले से दुस्तों आप खुद try करेंगे तो आपको पता चलेगा पहले कितना battery चलता था और अब दोस्तों यह सभी setting करने के बाद कितना battery चल रहा है और कितना लब में समय तक आप game खेल पा रहे हैं हुआ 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 है